जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का BA Semester Wala में। दोस्तों आज के इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे BA 3rd Semester Education यानी शिक्षा शास्त्र। शिक्षा शास्त्र का जो न्यू सिलेबस है और न्यू बैच आप लोगों का स्टार्ट हो गया है एग्जाम 2024-25 के लिए, ठीक है। तो फटाफट इस क्लास को आगे ज़रूर शेयर कर देंगे दोस्तों, ठीक है। चले, ये आज के इस क्लास में ये आपके सब्जेक्ट है एजुकेशन, शिक्षा शास्त्र ये आपका सब्जेक्ट है। पेपर का नाम है जो आपके एडमिट कार्ड पर मिलेगा यानी प्रवेश पत्र पर, ठीक है। Psychological, sociological, political, economic perspective of education यानी शिक्षा का दार्शनिक, सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक परिप्रेक्ष्य, यह आपके पेपर का नाम है, ठीक है भैया। यही आपको पढ़ना है, यही पढ़ना है। ये नया सिलेबस आपका 2024-25 के लिए, इसमें 8 यूनिट है यानी 8 चैप्टर आपको पढ़ने हैं। आप इस संबंधित कॉलेज में पढ़ रहे हैं, ठीक है, यदि आप इस कॉलेज में पढ़ रहे हैं या इस संबंधित, इससे संबंधित कॉलेज में पढ़ रहे हैं या फिर भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी में पढ़ स-, पढ़ रहे हैं, ठीक है, आल यूनिवर्सिटी में, यदि आपका सिलेबस सेम है तो आप इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। सिलेबस आप लोग देख लेंगे भैया, 8 यूनिट में आपको क्या-क्या पढ़ने हैं, ठीक है। देखिए 8 यूनिट पढ़ने हैं। यूनिट 1 में आपको पढ़ना है एजुकेशन एंड फिलोसॉफी, शिक्षा और दर्शन, ठीक है। अच्छा, meaning and concept of philosophy and darshan, ठीक है, दर्शन का अर्थ और अवधारणा, ठीक है। उसके बाद क्या है आपका, differences between philosophy and darshan and its relationship with education, यानी जो दर्शन है और दर्शन शास्त्र है इसके बीच में अंतर यह अंतर है, और, और जो दर्शन है और दर्शन शास्त्र है यह शिक्षा से किस प्रकार संबंधित है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे यूनिट 1 में, ठीक है। चले यूनिट 2 में आपको क्या पढ़ना है भैया, यूनिट 2 में पढ़ना है a brief, uh, introduction to ancient India philosophies, ठीक है। अच्छा, भा-, प्राचीन भारतीय दर्शन का संक्षिप्त परिचय, इसमें आपको वेद पढ़ना है और श्रीमद् भगवत गीता पढ़ना है, ठीक है। चलिए यूनिट 2 में ये पढ़ना है। यूनिट 3 में क्या पढ़ना है, a brief introduction to, uh, western, ठीक है, वेस्टर्न फिलोसॉफीज, अ, यानी पश्चिम, जो पश्चिम है, पश्चिमी दर्शन का संक्षिप्त इतिहास, यानी इसका आदर्शवाद कैसा है, प्राकृतिकवाद कैसा है और व्यवहारिकवाद कैसा है, ठीक है, इसके बारे में हमें डिस्कस करना है यूनिट 3 में। अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए, ठीक है, इस सिलेबस का पीडीएफ चाहिए, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिएगा ग्रुप को। वीडियो के ठीक नीचे पीडीएफ मिलेगी, अपना सिलेबस डाउनलोड कर लीजिएगा। क्लास तो स्टार्ट हो ही गया आप लोगों का, तो फटाफट आगे जरूर शेयर कर देंगे व्हाट्सएप पर, यह आपकी जिम्मेदारी है और आपसे रिक्वेस्ट है, ठीक है। सब्सक्राइब करके जुड़ने का प्रयास जरूर करेंगे दोस्तों। आप लोगों को जो फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनसे बात हुई है, और जितने भी कॉलेज हैं, ठीक है, सभी कॉलेज के मैं क्वेश्चन पेपर मंगा रहा हूँ, आप लोगों को मैं सॉल्व करा के दे दूंगा, ठीक है। एग्जाम से पहले क्या होता है, उसमें से समझ लीजिए 60% क्वेश्चन आपके क्वेश्चन पेपर से ही आ जाएंगे, जितने क्वेश्चन पेपर मैं सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। चले, और मॉडल पेपर तो मैं देता ही रहता हूँ। चले, यूनिट चार में आपको क्या पढ़ना है, सम प्रोमिनेंट एजुकेशनल थिंकर्स, यानी कुछ प्रमुख शैक्षिक विचारक। उसमें कौन है, महात्मा गांधी जी हैं, स्वामी विवेकानंद जी हैं, भीमराव अंबेडकर जी हैं। इसमें जुड़ करके आता है रूसो, ठीक है, और एक और कोई है प्लेटो। कभी-कभी कॉलेज में ये अलग से जोड़ के देता है, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। चले यूनिट पाँच में आपको क्या पढ़ना है, इंट्रोडक्शन टू इंडियन सोसाइटी, यानी भारतीय समाज का परिचय, ठीक है। Pluralism and diversity in India, भारतीय समाज में बहुलवाद एवं विविधता। अच्छा, सामाजिक स्तरीकरण में जाति, वर्ग, लिंग, यानी कास्ट, क्लास और जेंडर, ये आपको पढ़ना है, ठीक है। ये मैंने सिक्स सेमेस्टर में भी पढ़ाया है, कास्ट, क्लास एंड जेंडर। जब आप आगे जाएंगे सिक्स सेमेस्टर में इसको काफ़ी विस्तार पूर्वक पढ़ाया गया है, ठीक है। चलें अब यूनिट छः में आपको क्या पढ़ना है भैया, यूनिट छः में आपको पढ़ना है, अच्छा मैं केवल हिंदी बता रहा हूँ, चलिए जल्दी जल्दी देखने का प्रयास करेंगे। विद्यालय शिक्षा एवं समाज, ठीक है, जो विद्यालय है, विद्यालय में शिक्षा है, शिक्षा से समाज का किस प्रकार निर्माण होता है, इसके अंतर्गत सामाजिक संगठन के रूप में विद्यालय को किस प्रकार देखा जाता है, सामाजिक परिवर्तन एवं शिक्षा, ठीक है, शिक्षा के वजह से समाज में किस प्रकार के परिवर्तन आते हैं, इसको पढ़ना है। सामाजिक गतिशील शिक्षा, शिक्षा किस प्रकार से समाज में गतिशील है, इसके बारे में यूनिट छः में डिस्कस करना है, ठीक है। चलें यूनिट सात में आपको क्या पढ़ना है, शिक्षा का राजनैतिक परिप्रेक्ष्य, ठीक है। अच्छा, शिक्षा का ये जो मौलिक अधिकार एवं कर्तव्य हैं, नीति के निर्देशक सिद्धांत हैं, पॉलिटिकल साइंस आप पढ़ रहे हैं तो भी आपके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये भी आपको पॉलिटिकल साइंस में देखने को मिलता है, ठीक है। चले ये समाजशास्त्र में कहीं-कहीं देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए ध्यान रखेंगे, यूनिट सात में हमें पढ़ना है मौलिक अधिकार एवं कर्तव्य और नीति निर्देशक सिद्धांत। अब यूनिट आठ में आपको क्या पढ़ना है, चले यूनिट आठ में आपको पढ़ना है शिक्षा के आर्थिक परिप्रेक्ष्य, ठीक है, शिक्षा का आर्थिक परिप्रेक्ष्य, सतत विकास हेतु शिक्षा, विकास के लिए शिक्षा किस प्रकार महत्वपूर्ण है, राष्ट्र सहस्त्र सहस्त्राब्दी विकास बनाम विकास लक्ष्य, ये आपको यूनिट आठ में पढ़ना है, ठीक है। तो आप लोग पीडीएफ जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। आप लोगों का क्वेश्चन पेपर आने वाला है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। मैं जब भी आप लोगों के लिए क्वेश्चन पेपर लाऊंगा तो आप लोगों को नोटिफिकेशन जाएगा, तो अपना क्वेश्चन पेपर देख लेंगे, ठीक है। एग्जाम से पहले मैं सारे यूनिवर्सिटी के कोशिश करूंगा, सारे यूनिवर्सिटी के मैं क्वेश्चन पेपर सॉल्व करा दूं और मॉडल पेपर भी दूंगा, ठीक है। चले, जय हिंद, जय भारत।